Good morning आप सभी लोगों को। आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और आज हम इस वीडियो में bihar deled entrance exam 2025 के सिलेबस के ऊपर बात करने वाले हैं और बेहतर तरीके से आपको जो है तीन सालों के एंट्रेंस एग्जाम होने के बाद एनालिसिस करके आप सभी लोगों को चैप्टर टॉपिक आपको बताए जाएंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जो है जरूर करेंगे ताकि आपको सारे अपडेट और सारे क्लासेस आपको बहुत जल्द मिलना शुरू हो जाएंगे। मैं आपको बताने वाला हूं कि बिहार डीएलएड 2025 जो एंट्रेंस आपके होने वाले हैं, बहुत सारे बच्चों के मन में सवाल होता है कि क्या 25 में एंट्रेंस होगा या नहीं होगा। मैं आपको बता दूं कि आपका एंट्रेंस होगा 25 में, परेशान नहीं होना है। यहाँ पर देख सकते हैं हम सिलेबस की बात कर रहे हैं और सबसे पहले हम जो है आपके हिंदी सिलेबस के ऊपर बात करेंगे। संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी और हिंदी के आपके जो क्लासेस होंगे थ्योरी और प्रैक्टिस दोनों होंगे, प्रैक्टिस भी होंगे थ्योरी भी होंगे। तो आप सभी लोगों से निवेदन है चैनल पर हैं तो चैनल को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। पेड क्लासेस भी लॉन्च होंगे तो उसको भी बताया जाएगा, लेकिन अभी आपको यूट्यूब पर स्टार्ट किया जाएगा ताकि आप सभी लोग जो है लग जाइए। मैं अभी आपको जो है बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम आपके कुछ सवालों का जवाब दे देंगे ताकि आपको दिक्कत नहीं हो। यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, पहला प्रश्न यहाँ पर है कि फॉर्म कब आएगा, ये सवाल है। तो मैंने मैं आपको बता दूं कि फॉर्म आपका जो है जनवरी फरवरी 2025 में आपको देखने को मिलेगा, यानी कि deled entrance exam 2025 का फॉर्म जो है जनवरी से फरवरी 2025 के बीच में आपको देखने को मिलेगा। वहीं पर हम बात कर ले कि एग्जाम कब होता है, ये भी एक सवाल है कि आखिर जब फॉर्म जनवरी फरवरी में भराएगा तो एग्जाम कब होगा। तो एग्जाम आपके जो है मार्च 2025 में होंगे। कब होंगे? मार्च 2025 में होंगे। थोड़ा सा एक महीना लेट होता है क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं बिहार बोर्ड का काम जो है सही तरीके से नहीं होता है। अगला यहाँ पर आपका है कि टोटल क्वेश्चन कितने होते हैं, तो हम सभी लोगों को पता है कि टोटल क्वेश्चन हमारा 120 होता है। और यहाँ पर टोटल मार्क्स की बात करेंगे, यानी टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन तो 120 है और मार्क्स कितने होते हैं तो 120 नंबर के होते हैं। यानी कह सकते हैं कि जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं पर क्वेश्चन, यानी कि जितने भी क्वेश्चन होते हैं पर क्वेश्चन आपके जो होते हैं एक मार्क्स के होते हैं। क्या होते हैं आपके? एक मार्क्स के होते हैं, वन मार्क्स के होते हैं। इसमें आपका एक और खासियत बात यह है कि इसमें आपका जो है निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, यानी 120 क्वेश्चन में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होते हैं। साथ ही साथ हम यहाँ पर बात कर ले आपके क्वेश्चन लेवल की बात कर लेंगे तो टेंथ और ट्वेल्थ लेवल का क्वेश्चन जो है पूछा जाता है एग्जाम में। तो ये आपके बेसिक जो जानकारी थी जो मैंने आपको बता दिया। अब हम जो है आगे हिंदी के सिलेबस के ऊपर डिस्कशन करेंगे।
तो सबसे पहले यह जान लीजिए कि डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम में जो आपका 120 क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो किस किस आपके जो है सिलेबस से पूछे जाते हैं, किस किस विषय से पूछे जाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आपका हिंदी है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा तो आपका सबसे पहले यहाँ पर आपका हिंदी है, तो हिंदी से 25 मार्क्स यानी 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दूसरा यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर आपका जो है रीजनिंग है, देख सकते हैं। तीसरा आपका मैथ है, साइंस है, जीके है और आपका इंग्लिश है। ये आपके पूरे हैं और मैंने यहाँ पर आपका नंबर ऑफ क्वेश्चन और नंबर ऑफ मार्क्स भी लिख दिया है। ये देख सकते हैं 10 मार्क्स का है, 25 मार्क्स का है, 20 मार्क्स का है, 20 मार्क्स का है, ये सभी आपका है। और अभी हम डिस्कशन करने वाले हैं आपके हिंदी के सिलेबस के ऊपर, हिंदी के ऊपर बात करने वाले हैं, यानी कि अभी हम जो है केवल आपके हिंदी के सिलेबस के ऊपर बात करेंगे। तो आप सभी लोगों से निवेदन है बने रहिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आपको जो है हम केवल 20 चैप्टर का नाम बताएंगे, यानी कह सकते हैं कि 20 टॉपिक बोल दीजिए इसको, ये चैप्टर बोलिए, इससे बाहर आपको एग्जाम में नहीं पूछेगा। और बोलिएगा सर जो ये चैप्टर यहाँ पर लिखे हैं खुद अपने मन से लिखे हैं, नहीं बाबू, आपके 2022, 23 और 24 ये 3 साल का जो है क्वेश्चन का एनालिसिस करके जिस चैप्टर से पूछा गया है, बिहार बोर्ड ने पूछा है, उसके आधार पर जो यहाँ पर मैंने चैप्टर का नाम लिया है, ताकि आपके एग्जाम में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं हो। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं आपकी important chapter for your examination entrance exam 2024 DElEd का 25 का। यहाँ ध्यान दीजिएगा, पहला आपका चैप्टर है वर्ण विचार, इससे आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। दूसरा आपका चैप्टर है संज्ञा, ये भी मैं आपको सबको पढ़ाऊंगा, परेशान नहीं होना है। तीसरा चैप्टर है आपका सर्वनाम, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपके काफी महत्वपूर्ण आपके सिलेबस के लिए रहेगा। तीसरा चैप्टर सर्वनाम से प्रश्न आते हैं, आपका विशेषण से आते हैं, फिर आपका जो है क्रिया से आते हैं, आपका जो है वर्ण वर्ण वचन और लिंग से आते हैं, आपके कारक से प्रश्न पूछे जाते हैं। 8 नंबर आपका चैप्टर है समास से पूछे जाते हैं। 9th number आपका संधि विच्छेद से प्रश्न होते हैं। फिर यहाँ पर देखिएगा 10 नंबर आपके जो है उपसर्ग और प्रत्यय से क्वेश्चन होते हैं। 11 नंबर आपके जो है वाच्य और वाक्य के प्रकार से प्रश्न होते हैं। 12 नंबर चैप्टर देखिएगा मुहावरे और लोकोकृतियां से प्रश्न पूछते ही पूछते हैं। छंद और अलंकार से और पदबंध से प्रश्न होते हैं। यहाँ पर देखिएगा रस से पूछे जाते हैं, अलंकार से पूछे जाते हैं, ये चैप्टर का नाम है। 16 नंबर चैप्टर है वाक्य शुद्ध और अशुद्ध से प्रश्न होते हैं। 17 नंबर विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द से जो है प्रश्न होते हैं। फिर 18 नंबर शब्द विचार से प्रश्न होते हैं। और 19 नंबर जो आपका गद होता है और जो आपका पद होता है, गद और पद से प्रश्न होते हैं। फिर यहाँ पर आपका 20 नंबर तद्भव, तत्सम, देशज और विदेशज, इससे आपके प्रश्न होते हैं। तो कह सकते हैं कि यहाँ पर जितने भी आपके चैप्टर बताए गए हैं, ये चैप्टर आपके एंट्रेंस एग्जाम 2024 सॉरी 25 के लिए काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो आप सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अगर आप पूछते हैं कि सर इसमें भी कौन इंपॉर्टेंट है, तो वो मैं आपको टिक लगा दूं। सबसे पहले मैं रेड कलर से लगा देता हूं। यहाँ पर देखिएगा, ये आपका 1 मिनट, ये आपका जो है वर्ण विचार इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। फिर आपका जो है यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ पर आपका वचन और लिंग से प्रश्न पूछ ही लेते हैं। फिर यहाँ पर आपका कारक फिर यहाँ पर जो है समास और संधि विच्छेद। इधर आइएगा तो आपको जो है यहाँ पर ये वाक्य और वाच्य विचार और मुहावरे लोगों कृत्या से पूछते हैं, छंद, रस, अलंकार, वाक्य शुद्ध अशुद्ध, विलोम पर्यायवाची, और यहाँ पर आपका जो है गद और पद। जो मैंने रेड लगाया है ना, इससे आपके एग्जाम में प्रश्न आएंगे ही आएंगे, बाकी आपको पढ़ना पूरा है, समझ गए ना। अब रही बात कि आपको जो ये 20 चैप्टर हमने बताया है, ये आपको हिंदी में 25 में कम से कम 22 नंबर दिला देगा अगर आप बेहतर तरीके से पढ़ते हैं तो, समझ गए जी हाँ। बाकी हम आपको थ्योरी क्लासेस, प्रैक्टिस क्लासेस सब कुछ देने वाले हैं। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अभी हमने जो है आपको bihar D.El.Ed entrance exam 2025 का हिंदी के सिलेबस के ऊपर जो है बेहतर तरीके से हमने डिस्कस किया है। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद। जी हाँ।